Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे कैलेंडर के। कैलेंडर के दोस्तों आज की वीडियो में जितने भी क्वेश्चन हैं सभी इंपॉर्टेंट हैं। आप एक बार इस वीडियो को देख लेंगे, आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले बात करते हैं लीप ईयर। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर लीप ईयर आपको दिया गया है और आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन से वर्ष में कैलेंडर रिपीट होगा, कौन से वर्ष में कैलेंडर रिपीट होगा, तो आपको उसमें 28 जोड़ देना है, आपको पता चल जाएगा। जैसे मान लीजिए आपका कौन सा वर्ष चल रहा है, इस समय 2020 चल रहा है। क्लियर है? अगर ये 2020 4 से पूरा पूरा डिवाइड हो गया तो आपका लीप ईयर है। अगर 4 से पूरा पूरा डिवाइड नहीं हुआ तो आपका लीप ईयर नहीं है। ठीक है दोस्तों, आप देखिए 2020 आपका 4 से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है। ठीक है, अब 2020 में जो कैलेंडर है, जो कैलेंडर 2020 में है, यही कैलेंडर कितने वर्ष बाद आएगा? अब क्लियर है, यही कैलेंडर कितने वर्ष बाद आएगा, कहने का मतलब ये है। ठीक है, तो 28 साल बाद आएगा, आप इसमें 28 जोड़ दीजिए। क्लियर है, कब आएगा यही कैलेंडर? इसको 28 जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा आपका 8, ये हो जाएगा 4, ये हो जाएगा 20। मतलब 2020 का जो कैलेंडर है बिल्कुल सेम टू सेम यही कैलेंडर 2048 में रिपीट होगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रही है बात? अब देखिए यहां पर क्या कह रहा है, leap year plus one, leap year plus one कह रहा है, तो उसमें क्या करेंगे, 6 साल जोड़ देंगे। जैसे यहां पर आपने 48 जोड़ा है, यहां पर 6 जोड़ेंगे, लेकिन पहले समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए यहां पर क्या है 2020, अगर 2020 की जगह 2021 दे दिया जाए तो ये तो आपका 4 से पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो रहा है, लेकिन हम क्या करेंगे, जहां तक डिवाइड हो जाएगा वहां तक कर लेंगे, नहीं होगा तो शेष बचेगा एक, एक शेष नहीं बचेगा तो 2 बचेगा या फिर 3 बचेगा, 4 तो शेष नहीं बचेगा, 4 बचेगा तो वो क्या हो जाएगा, लीप ईयर हो जाएगा, पूरा पूरा 4 से डिवाइड हो जाएगा। क्लियर है? अब ये 2020 से नहीं है, 21 है, अब ये 2020 तक कट जाएगा, इसको हम क्या लिख सकते हैं, 2020 प्लस 1 भी तो लिख सकते हैं इस 2021 को। यही तो कहा गया लीप ईयर प्लस 1, तो हमने लीप ईयर लिख लिया, 4 से पूरा पूरा डिवाइड होगा, प्लस 1 लिख लिया। अगर आपकी ऐसी कंडीशन बन जाए जिसमें प्लस 1 आ जाए तो उसमें 6 साल जोड़ देंगे दोस्तों। क्लियर है? क्या कर देंगे, 6 साल जोड़ देंगे। कितना वर्ष दिया गया था, 2021 दिया गया था। अब इस 21 में क्या कंडीशन बन रही है, प्लस 1 वाली, तो क्या करेंगे इसमें दोस्तों, प्लस का 6 कर देंगे, 1 और 6 7, 2 और ये 20। अब यही कैलेंडर कब रिपीट होगा, 2027 में। क्लियर है? जो कैलेंडर 2021 में है वही कैलेंडर कब रिपीट होगा, 2027 में रिपीट होगा। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर लीप ईयर रहे और आपको 2 या 3 शेष बचे, जैसे मान लीजिए आपको 2023 दिया गया है, अब चार से भाग देंगे दोस्तों, चार से भाग देंगे कहाँ तक चला जाएगा, बीस तक चला जाएगा। कितना बचेगा, तीन शेष बचेगा। कंडीशन क्या आ गई, लीप ईयर प्लस टू बचे या फिर थ्री बचे, क्या बचे, शेष दो बचे या फिर तीन बचे। तो यहाँ पर क्या बच रहा है दोस्तों, आपका तीन बच रहा है। जब आपका दोस्तों तीन बचे या फिर दो बचे तो उसमें ग्यारह जोड़ देना है, बस आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो क्या करेंगे, कितने वर्ष की बात थी, 2023 की बात थी। क्लियर है, शेष कितना बचे, दो या तीन शेष बचे, क्या करना है उसमें ग्यारह जोड़ना है, पता चल जाएगा। तीन और एक चार, दो और एक तीन, और ये कितना बीस। दो हज़ार चौंतीस में वही कैलेंडर आएगा जो 2023 में था, वही कैलेंडर आएगा 2034 में। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ चुकी है। अगर आपका सीधा सीधा लीप ईयर है, सीधा सीधा लीप ईयर है जो पूरा पूरा चार से भाग हो रहा है, तो उसमें सीधा क्या करेंगे, 28 जोड़ देंगे। अगर लीप ईयर नहीं है, एक शेष बच रहा है, उसमें छः जोड़ देंगे। अगर लीप ईयर नहीं है, दो या तीन शेष बच रहा है, उसमें ग्यारह जोड़ देंगे, आपको पता चल जाएगा। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं जिससे कि और क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है आपका, वर्ष उन्नीस सौ बानवे का कैलेंडर निम्न में से कौन से वर्ष के लिए समान होगा। ठीक है, मतलब जो कैलेंडर उन्नीस सौ बानवे में है यही कैलेंडर अब किस वर्ष में आएगा, ये आपसे पूछा गया है। कौन सा वर्ष है दोस्तों, उन्नीस सौ बानवे है। क्या ये चार से पूरा पूरा भाग हो रहा है? कटा करके देख लेंगे, लास्ट की दो डिजिट कटा करके देख लीजिए। क्लियर है, चार दुनिया आठ कटेगा, एक बचेगा बारह, चार तिहाई बारह, चार से पूरा पूरा कट रहा है। इसका मतलब क्या है दोस्तों, ये आपका लीप वर्ष है। जब लीप वर्ष है, कुछ भी शेष नहीं बच रहा है, पूरा पूरा कट रहा है, तो लीप वर्ष है, तो क्या करेंगे, अट्ठाईस जोड़ देंगे सीधा सीधा। दो और आठ दस का जीरो कैरी का वन, नौ और कैरी का वन दस हो जाएगा, दस में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, बारह का दो कैरी का वन, वन और नाइन टेन, टेन का जीरो कैरी का वन, वन और वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। मतलब जो कैलेंडर उन्नीस सौ बानवे था वही कैलेंडर 2020 में है। अब देखिए दोस्तों 2020 आपका चल रहा है, आप चेक कर सकते हैं जो कैलेंडर 2020 में है क्या यही कैलेंडर उन्नीस सौ बानवे में था या नहीं था, आप चेक कर लीजिए। आपके फ़ोन में कैलेंडर होगा, आप फ़ोन में चेक कर लीजिए। क्लियर दोस्तों, जो कैलेंडर उन्नीस सौ बानवे में था वही 2020 में चल रहा है कैलेंडर। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रही है बात? उम्मीद करता हूं किसी को कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, वर्ष 2007 का कैलेंडर निम्न में से कौन से वर्ष के लिए समान है? मतलब जो कैलेंडर 2007 में था और वही कैलेंडर किस वर्ष में होगा ये आपसे पूछा गया है। क्लियर, कोई बात नहीं। कौन सा सन दिया गया है? 2007। अब 2007 को हम कैसे लिख सकते हैं? जहां तक 4 से कट जाएगा काट लेंगे, नहीं कटेगा क्या करेंगे दोस्तों, उतना आपका शेष बचेगा। क्लियर दोस्तों, अब देखिए 4 से कहां तक कट जाएगा, 2004 तक कट जाएगा। क्लियर है। शेष कितना बचेगा, 3 बचेगा। मैंने आपको क्या बताया था, शेष 2 बचे या फिर 3 बचे तो उसमें क्या कर देना है, 11 जोड़ देना है। अगर शेष आपका 1 बचे तो उसमें 6 जोड़ देना है। कुछ भी शेष नहीं बचेगा तो आपको उसमें 28 जोड़ देना है। यही तो बताया, अगर आपका कुछ भी नहीं बचे, कहते हैं नन ऑफ this का मतलब है कुछ भी नहीं बचे, आपको उसमें 28 जोड़ देना है। 2 या 3 शेष बचे 11 जोड़ेंगे, एक शेष बचे 6 जोड़ेंगे, कुछ भी शेष नहीं बचे उसमें आप 28 जोड़ेंगे। क्लियर है। यहाँ क्या शेष बच रहा है, 3, तो कितना जोड़ देना है, 11। कितने वर्ष की बात है, 2007 की बात है, तो इस 2007 में आप 11 जोड़ देंगे, 7 और 1 8, ये 1 और ये कितना हो जाएगा 20। अब कहने का मतलब है जो कैलेंडर 2007 में था वही कैलेंडर कब आया था, 2018 में आया था। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात। आपके फ़ोन में कैलेंडर होगा, जा कर के चेक कर सकते हैं आप। क्लियर है, यदि कोई भी डाउट हो तो कैलेंडर में जा कर के आप चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1965 का कैलेंडर निम्न में से कौन से वर्ष के लिए समान होगा? कब की बात है, 1965 की बात है। क्या 4 से पूरा डिवाइड होगा? नहीं होगा। जब 4 से पूरा डिवाइड नहीं होगा तो जहां तक डिवाइड होगा वहां तक काट लेंगे। कितना है, 1965। अब 4 से ये कहाँ तक कट जाएगी, लास्ट की 2 डिजिट 64 तक कट जाएगी। क्लियर है। तो यहाँ कितना बचेगा, 1964, शेष कितना बचेगा, 1। जब एक शेष बचेगा तो मैंने क्या बताया, देखिए 2 शेष बचे, 3 शेष बचे तो 11 जोड़ना है, एक शेष बचे तो क्या करेंगे दोस्तों, 6 जोड़ेंगे, और कुछ भी शेष नहीं बचेगा तो 28 जोड़ेंगे। एक शेष बच रहा है तो 6 जोड़ देना। 1965 की बात है तो 1965 में क्या करेंगे, 6 जोड़ देंगे, बस आके आंसर। 5 और 6 11, कैरी का 1, 1 और 6 7 हो जाएगा, और ये कितना 19। 1971 में वही कैलेंडर आएगा जो 1965 में आया था। 1971 में वही कैलेंडर आएगा। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही। जो कैलेंडर 1965 में आया था दोस्तों वही कैलेंडर 1971 में आया था। कहने का मतलब ये है। ठीक है दोस्तों, समझ में आ रही है बात। यदि कोई भी स्टूडेंट ऐसा हो जिसकी समझ में नहीं आया है तो कमेंट बॉक्स में दोस्तों बता देना। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1506 का कैलेंडर निम्न में से कौन से वर्ष के लिए समान होगा? जो कैलेंडर 1506 में था वही कैलेंडर कौन से वर्ष में रिपीट होके आया होगा। अब देखिए ये कहाँ तक कट सकता है, लास्ट की दो डिजिट कहाँ तक कट सकती है, ये छः है दोस्तों, कहाँ तक कट सकता है, आप इसको काट के देखेंगे तो ये चार तक कट सकता है। क्लियर है, चार तक कटे तो कैसे लिख सकते हैं, पंद्रह सौ चार प्लस का दो, पंद्रह सौ चार में दो जोड़ेंगे तभी तो पंद्रह सौ छः होगा, लेकिन हमारा शेष कितना बच रहा है यहाँ पर दो, तो मैंने क्या बचाया दोस्तों, दो बचे या फिर तीन बचे तो ग्यारह जोड़ेंगे, एक बचे तो छः जोड़ेंगे, कुछ भी नहीं बचे तो आप अट्ठाईस जोड़ेंगे, यही तो बताया है। तो दो बचे या तीन तो कितना जोड़ देना है, ग्यारह, यहाँ पर दो बच रहा है तो क्या करेंगे दोस्तों, पंद्रह सौ छः में ग्यारह जोड़ देंगे, छः और एक सात, ये एक हो जाएगा, ये पंद्रह सौ पंद्रह सौ सत्रह में वही कैलेंडर आया होगा जो पंद्रह सौ छः में आया होगा। तो डी ऑप्शन हो गया दोस्तों सही। समझ में आने लगा दोस्तों, अभी भी समझ में नहीं आया तो और एग्जाम्पल देखते हैं और समझ में आएगा। क्लियर दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, वर्ष 2020 का कैलेंडर निम्न में से कौन से वर्ष के लिए समान होगा। कब की बात है दोस्तों, 2020 की बात है। अब 2020 को आप क्या करेंगे, चार से डिवाइड देंगे। अब ये चार से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, कुछ भी शेष नहीं बच रहा। 2020 चार से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, कुछ भी शेष नहीं बच रहा, तो आप उसमें 28 जोड़ेंगे, यही तो बताया मैंने। तो 28 जोड़ दीजिए, जीरो आठ आठ हो जाएगा, दो और दो चार हो जाएगा और ये 20, तो 2048 में क्या होगा दोस्तों, वही कैलेंडर रिपीट होगा, जो 2020 में कैलेंडर है वही रिपीट होगा 2048 में। क्लियर है, तो ये आपका सी ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रहे होंगे। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, वर्ष अठारह सौ नवासी का कैलेंडर निम्न में से कौन से वर्ष के लिए समान होगा। कब का, अठारह सौ नवासी का। क्या ये चार से पूरा कट जाएगा? नहीं कटेगा, जहां तक कटेगा वहां तक काट लेते हैं। कहां तक कट जाएगा, अठारह सौ अट्ठासी तक कट जाएगा। ये अट्ठासी चार से पूरा पूरा डिवाइड है, शेष कितना बचेगा, एक। मैंने क्या बताया, दो बचे या तीन तो ग्यारह जोड़ना है, एक बचे तो छः जोड़ना है, कुछ भी नहीं बचे तो अट्ठाईस जोड़ना है। पूरा पूरा कट गया चार से तो अट्ठाईस जोड़ना है, पूरा पूरा नहीं कटा एक बचा है तो छः जोड़ना है, अगर दो या तीन बचा है तो ग्यारह जोड़ना है। कितना बचा है दोस्तों यहाँ पर एक, तो आप छः जोड़ दीजिए। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, अठारह सौ नवासी में कितना जोड़ देंगे, छः जोड़ देंगे। क्लियर है, अठारह सौ नवासी में क्या करिए दोस्तों, छः जोड़ दीजिए। ये कितना हो जाएगा, नौ और छः पंद्रह का पाँच, कैरी का वन, वन और एट कितना हो जाएगा नाइन, और ये हो जाएगा अट्ठारह। क्लियर दोस्तों, तो जो कैलेंडर अठारह सौ नवासी में था वही कैलेंडर दोस्तों कब होगा? अट्ठारह सौ पचानवे में। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रही है बात? उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन में किसी को कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। तो अब बताइए दोस्तों, आप कैलेंडर का ये वीडियो आपको कैसा लगा? क्लियर है? आप बार बार पूछते थे सर ये वाला कैलेंडर अब कब रिपीट होगा, इस वर्ष का कैलेंडर अब कब रिपीट होगा, इसकी कोई ट्रिक बता दीजिए। तो दोस्तों ट्रिक मैंने आपको बता दी है। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा देना। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।